क्या रहा है कि जो सबसे लीस्ट वैलू 6 डिजिट की उसको वो कह रहा है कि अगर वो एन है तो उसको जब हम 4 से 6 से 10 से और 15 से डिवाइड करते हैं तो हर केस में रिमेंडर कितना बचता है दो बचता है तो हमसे पूछ रहा है कि number of डिजिट मतलब जो यह 6 डिजिट की वैलू है एन इसके हर डिजिट को सम करके बता ठीक है तो आई हम इस तरीके के question में सबसे पहले कैसे proceed करेंगे कि जो हमारे divisor है 4 6 10 और 15 उसका हम LCM निकाल लेते हैं तो LCM 4 6 10 और 15 का जब LCM निकालेंगे तो कैसे निकालेंगे यहां पर सबसे छोटी value जिससे ले जाएंगे वो कौन से होगी 2 यहां पर क्या जाएगा 2 आ यहां पर 2 as it is 3 it is 5 ऐसे आ जाएगा और यहां क्या आएगा 3 आएगा अब जो next value use करेंगे वो 3 होगी और यहां जो value आएगी वो कितनी आएगी 2 1 1 1 1 ठीक है और next 2 आएगी तो बाकि सारी values 1 1 1 1 हो जाएगी ठीक है तो जो इसका LCM आने वाला है वो क्या आने वाला है 2 into 5 into 3 into 2 मतलब 5 2 0 10 10 3 0 30 into 2 60 एक है 60 और least value least number six digit का क्या होता है वो होता है 1 5 times 0 यह है least number six digit का अब जब हम इसको least number six इसको जब हम divide करेंगे 60 से तो हमारा remainder क्या आने वाला है हमारा remainder आएगा 40 ठीक है इस value को मतलब least value जो six digit की है उसको जब हम 60 से divide करते हैं तो हमारा remainder क्या आता है 40 आता है ठीक है तो हमें जो least value find करनी है जो six digit की हो जो 4, 6, 10, 15 से divide हो सके तो वह value का उन सी होगी 10 था 1,10,100,000,000 माइनस ब्लस 60 माइनस 40 तट यह यह जो होगी वह value होगी जो 4, 6, 10, 15 से completely divide होगी लेकिन हमें question में दे रहा है कि हर case में वो remainder दे रहा है 2 it means इस value में अगर हम 2 add कर दें तो हमें हर case में क्या मिलने वाला है remainder मिलने वाला है 2 जब वो 4 से 6 से 10 से और 15 से divide करेंगे तो ठीक है अब हमसे क्या पूछा है question में कि इसके digit का sum बताएए means 1 plus 0 plus 0 plus 0 plus 2 plus 2 means जो इनके digit का sum है वो है 5 option no.2 इस question का सही answer